हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने जा रहा हूं जो डाटा एंट्री ऑपरेटर beltron के द्वारा आया है वैकेंसी, उसके बारे में कुछ बात करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि beltron की वेबसाइट को पहले ओपन करते हैं और यहाँ पे सबसे पहले हम लोग जानेंगे, जैसा कि आप अगर beltron डेटा एंट्री ऑपरेटर का तैयारी कर रहे हैं, डायरेक्ट आपको एमसीक्यू पे जोड़ दे रहे हैं, यानी कि एमसीक्यू रटवाना शुरू कर रहे हैं और आप क्या कर रहे हैं कि एमसीक्यू रटना शुरू कर दिए हैं। एक चीज आप ध्यान देंगे कि एमसीक्यू आप लाख कितना भी रट लीजिए, लेकिन अगर आपको कॉन्सेप्ट पता नहीं रहेगा, अगर आपको डीपली नॉलेज नहीं रहेगा, syllabus के बारे में अगर आप नहीं समझ पा रहे हैं और syllabus के हिसाब से तैयारी नहीं कर रहे हैं, तो फिर आपका वो एमसीक्यू रटने से कोई फायदा नहीं होगा। मान लीजिए आप 1000 एमसीक्यू रट लिए हैं और रटने के बाद क्या गारंटी है कि उस 1000 एमसीक्यू में से आपका क्वेश्चन लड़ेगा? अगर नहीं लड़ा तो फिर आप तो सबसे पहले यहाँ पे डीईओ यानी कि डेटा एंट्री ऑपरेटर का जो syllabus है उस syllabus को ध्यान से समझेंगे और मैं इस वीडियो में आपको पूरे syllabus की जानकारी दूंगा और साथ में मैं beltron का क्लास स्टार्ट करने जा रहा हूं बिल्कुल जीरो से और पूरे फुल्ली कॉन्सेप्ट के साथ। जैसे कि आप इस syllabus को देखेंगे, इसमें आपको क्या-क्या पढ़ना है, एक-एक चीज को ध्यान से समझना है और इस, इस पूरे syllabus को मैं ऑनलाइन कंप्लीट कराऊंगा यूट्यूब चैनल पे। और आप अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से मैं आप सभी को डाटा एंट्री ऑपरेटर का पूरा कंप्लीट तैयारी कराने जा रहा हूं। क्लास स्टार्ट करूंगा उससे पहले मैं चाह रहा हूं कि डेटा एंट्री ऑपरेटर का जो syllabus है उस syllabus को ध्यान से आपको समझा दे, आप syllabus को पहले समझ ले, उसके हिसाब से तैयारी करें ताकि आपका रिजल्ट 100% रहे। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं डेटा एंट्री ऑपरेटर कोड 336 ऑफ एनआईओएस का, यानी कि सबसे पहले आप क्या करेंगे, इसमें टोटल देख सकते हैं कि कितना syllabus है आपका, यहाँ से 1 से लेकर टोटल 10 तक है। अगर आप ये पूरे syllabus को स्टेप बाय स्टेप अगर अच्छा से पढ़ लेते हैं तो आपको एमसीक्यू रटने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा, क्योंकि डेटा एंट्री ऑपरेटर का जो syllabus है वो लिमिटेड है और जो भी क्वेश्चन आएगा तो इसी syllabus से रिलेटेड ही आएगा, इसी syllabus, syllabus के बेस पर ही आएगा। तो मैं चाहता हूं कि आपको ये कंप्लीट syllabus अच्छे तरह से पढ़ा दूं, सिखा दूं, ताकि आपको एमसीक्यू रटने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा। और देखिए पहला बेनिफिट ये होगा कि आपका syllabus पूरा कंप्लीट हो जाएगा और कंप्यूटर के बारे में नॉलेज भी होगा, और अगर कल होके आपको जॉब भी होता है तो आप कहीं पे भी किसी भी तरह का कंप्यूटर से रिलेटेड काम मिलेगा तो आप इजीली कर भी लेंगे। ऐसा नहीं कि अगर एमसीक्यू रट के आप पास भी हो जाते तो कल होके आपको काम मिलेगा तो आप काम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आप एमसीक्यू रटे रहेंगे।
इसलिए हम चाहते हैं कि आपको पूरा डीपली स्टेप बाय स्टेप आपको अच्छा से पढ़ा दे, सिखा दे, ताकि आप कंप्यूटर पे किसी भी तरह का काम मिले तो आप इजीली कर सके। जैसा कि आप देख रहे हैं बेसिक कंप्यूटर, यानी कि सबसे पहले आपको पढ़ना होगा बेसिक कंप्यूटर के बारे में। जैसे सबसे पहला जो टॉपिक रहेगा कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन, इसके बारे में मैं एक एक स्टेप पूरा डीपली समझाएंगे। इनपुट आउटपुट डिवाइस के बारे में आपको पढ़ाएंगे, फिर सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के बारे में आपको अच्छे तरह से नॉलेज मिलेगा। Computer language, compiler and assembler के बारे में आपको जानकारी दिया जाएगा। वैसे ही ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में इसमें जितना भी ऑप्शन दिया हुआ है, elements of Windows XP, desktop elements, locating file and folders, ये सब आपको एक एक करके स्टेप बाय स्टेप पढ़ाया जाएगा ये मेरे यूट्यूब चैनल के माध्यम से। अगर आप अगर चाहते हैं कि beltron के एग्जाम में आपका सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड जो एग्जाम होगा ऑब्जेक्टिव, उसमें अगर आप टॉप करना चाहते हैं, अच्छे नंबर से पास होना चाहते हैं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मैं आपको स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज पूरे डीपली जानकारी दूंगा। और वहां मैं आपको एमसीक्यू भी, जब आपका ये syllabus कंप्लीट हो जाएगा तो डेली एमसीक्यू का प्रैक्टिस कराऊंगा। मैं चाहता हूं कि आपका एमसीक्यू अभी से जो रटना शुरू किया वो ना रटे, उसको साइड में अभी रखे, वो लास्ट ऑप्शन है, लास्ट में आप उसको रटिएगा। लेकिन शुरुआती में जो syllabus दिया हुआ, जो भी टॉपिक दिया उस चीज को आप अच्छे से समझे, सीखे, क्योंकि फ्यूचर में आपको एक ना एक दिन कंप्यूटर पे काम करना ही है। तो कल होके सीखे, उससे अच्छा है कि आज ही इस चीज को अच्छे से सीख ले, समझ ले, ताकि कल होके आपको किसी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं आए। एग्जाम भी आप देने जाए तो वहां रटने का जरूरत नहीं पड़े, तुक्का लगाने का जरूरत नहीं पड़े। एक बार अच्छा से समझ लेंगे, आपको लाइफ टाइम ये काम आपके आएगा। तो कोई जरूरी नहीं है कि सिर्फ आप beltron के तैयारी को ही लेके आप इस चीज को पढ़ेंगे। आप ऐसा तैयारी कीजिए कि किसी भी गवर्नमेंट जॉब में आपके काम आए, दोबारा आपको कंप्यूटर सीखना नहीं पड़े, उसके बारे में दोबारा आपको पढ़ना नहीं पड़े। तो आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कल से मैं आप लोग के लिए पहला क्लास स्टार्ट करने जा रहा हूं beltron का। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन आपको जरूर मिलेगा। जैसे मैं वीडियो अपलोड करूंगा आपको नोटिफिकेशन मिलेगा, आप वहां से उस वीडियो को देखेंगे। एक एक वीडियो आपको डेली मिलेगा और उसके माध्यम से आप अपने beltron का तैयारी अच्छे तरह से कर सकते हैं।